Hello friends, मेरा नाम है sunil Kumar और आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल sklectures में। फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी class 10th का चैप्टर नंबर 10, class 10th का चैप्टर नंबर 10 और इसका नाम क्या है फ्रेंड्स, Circles. तो ये हम आज स्टार्ट करने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखिएगा। आई होप आपको 100% समझ में आएगा कि मैंने इसमें क्या समझाया। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं जो आपका ये चैप्टर है, इसमें जो आपका फर्स्ट टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक क्या फ्रेंड्स, देखिए टॉपिक है आपका टेंजेंट ऑफ ए सर्कल। क्या friends, tangent of a circle. तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन हम पढ़ेंगे कि इसका जो टेंजेंट की जो डेफिनेशन है सर्कल के लिए वो क्या है। तो देखिए हमारा जो टेंजेंट होता है, a tangent to a circle, यानी जो आपके एक सर्कल का जो टेंजेंट होता है इज होता है ए लाइन, एक लाइन डेट इंटरसेक्ट, जो इंटरसेक्ट करता है द सर्कल, सर्कल को। क्या है कि आपका एक सर्कल का टेंजेंट क्या होता है, होता है एक लाइन होता है, ठीक है, जो क्या करता है, इंटरसेक्ट करता है सर्कल को, इंटरसेक्ट करता है सर्कल को एट ओनली वन पॉइंट। सबसे मेन पॉइंट ये है फ्रेंड्स कि क्या, at only one point means क्या है कि देखिए अगर हम यहां पे बनाए, मैंने एक सर्कल लिया, ये, ये एक सर्कल हो गया। मैं कहूं कि इसमें जो हम टेंजेंट खींचेंगे, टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, वो क्या होगा। तो देखिए यहां पे हमारा सेंटर होता है, रेडियस और डायमीटर हो तो अलग बात है, हम इसमें किसकी बात कर रहे हैं, टेंजेंट की। तो टेंजेंट क्या है कि किसी भी सर्कल का जो टेंजेंट होता है वो क्या होता है, जो इंटरसेक्ट करता है सर्कल को, सर्कल का जो ये सरफेस है इसको इंटरसेक्ट करेगा एट ओनली वन पॉइंट। कि क्या है कि सिर्फ एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे, सिर्फ एक पॉइंट पे, कहीं भी कर सकता है। जैसे कि हम एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए कि हमने एक लाइन खींची है और ये सर्कल को यहाँ टच करके जा रहा है, सिर्फ एक पॉइंट पे। क्या कर रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे टच करके जा रहा है। हम ये मान लेते हैं कि ये पॉइंट है, ये P है, तो हमने ये नाम दे दिया ये X और ये क्या हो गया Y। तो जो ये एक्स वाई है ये क्या होगा फ्रेंड्स, यही होगा आपका टेंजेंट। क्या समझना है कि टेंजेंट क्या होता है कि किसी भी सर्कल का टेंजेंट क्या होता है, जो सर्कल को सिर्फ एक पॉइंट पे, ओनली वन पॉइंट पे क्या करे, इंटरसेक्ट करे, तो उसे बोलते हैं टेंजेंट। ठीक है, यहां तक आई होप आपको टेंजेंट के बारे में आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। टेंजेंट क्या है कि जो भी सर्कल होगा, सर्कल के सरफेस पे क्या करेगा, किसी भी एक पॉइंट पे क्या करेगा, वो इंटरसेक्ट करेगा, सिर्फ टच करके जाएगा, तो उसे बोलेंगे टेंजेंट। ठीक है, तो आगे हम स्टार्ट करेंगे क्या कि पहले हम एक थ्योरम पढ़ेंगे, इसमें क्वेश्चन करने से पहले एक थ्योरम पढ़ेंगे, देन उसके बाद उसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं, अभी मैंने बताया था कि हम पहले एक थ्योरम सॉल्व करेंगे, थ्योरम को समझेंगे कि थ्योरम क्या है, देन उसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए थ्योरम क्या है आपका, The tangent at any point of a circle. क्या है कि अगर हमारे पास कोई भी एक सर्कल दिया हो और उसके किसी भी एक पॉइंट पे, एट एनी पॉइंट, किसी भी एक पॉइंट पे क्या हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया, ठीक है, इज होता है परपेंडिकुलर। क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है टू द रेडियस। यानी क्या है कि हमारे पास कोई भी एक टेंजेंट दिया होगा सर्कल के किसी भी पॉइंट पे, ठीक है, हमारे एक टेंजेंट ड्रॉ होगा, वो क्या होता है कि परपेंडिकुलर उसके ऊपर जो रेडियस अगर हम खींच दे, कोई भी कोई भी रेडियस खींच दे, तो क्या होता है, वो परपेंडिकुलर होता है। जहां भी वो क्या करेगा, एक दूसरे को कॉन्टैक्ट करेंगे, जो भी पॉइंट एक दूसरे क्या करेंगे, कॉन्टैक्ट करेंगे, तो वहाँ पे क्या होता है, रेडियस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। ये हमें प्रूफ करना है, ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना, हमें ये बताना है, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। ये हमारा एक सर्कल हो गया, बीच में क्या होगा, हमारा सेंटर हो गया, यहाँ पे हम ये ले लेते हैं ओ। सबसे पहले हम एक ड्रॉ करेंगे टेंजेंट। क्या ड्रॉ करेंगे, टेंजेंट। तो देखिए टेंजेंट जो होगा वो एक पॉइंट पर ऐसे टच करके जाएगा। हमने इस पॉइंट का नाम दे दिया P और ये टेंजेंट हो गया एक्स वाई। क्या कि यहाँ पे हम ये लिखेंगे कि हमारे पास एक सर्कल है जिसका सेंटर O है, इस पे हमने एक किसी भी एट एनी पॉइंट पे क्या किया, हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया जो सर्कल को क्या कर रहा है, P पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। क्या कर रहा है, P पॉइंट पे इंटरसेक्ट। तो हमें ये प्रूफ करना है कि जो ये रेडियस है, अगर हम यहाँ से O से हम P पे ये रेडियस खींच दें R, ये रेडियस हमारा R जो होगा, हमें बताना है कि इस पे क्या होता है, ये परपेंडिकुलर होता है। क्या होता है, परपेंडिकुलर, ठीक है। तो इसको समझाने से पहले एक थोड़ी सी मैं हिंट दूंगा कि आपको याद होगा जो आपका पाइथागोरस थ्योरम होता है वो किस पे लगता है, वो लगता है राइट एंगल ट्रायंगल पे। किस पे लगता है फ्रेंड्स, राइट एंगल ट्रायंगल पे, ठीक है, यहाँ तक। तो उसमें क्या होता है, तीन साइड्स होती हैं, हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर और बेस, ठीक है। तो परपेंडिकुलर इसमें भी आ रहा है, लेकिन ये परपेंडिकुलर हमें दिखाना है इसमें। तो देखिए उसमें क्या होता है, हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर और बेस। तो मतलब क्या कि उसमें भी एक साइड क्या होती है, दूसरे पे परपेंडिकुलर होती है। तो अगर हम ये बनाना चाहें, जैसे हम यहाँ पे ये लिखें, हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, तो ये हाइपोटेनियस है, ये परपेंडिकुलर होगा और ये बेस मान लेते हैं। तो क्या है, इसमें से जो ये हाइपोटेनियस वाली जो साइड होती है, ये क्या होती है, इन दोनों से ग्रेटर होती है, इन दोनों से ग्रेटर होती है, ठीक है। यहाँ तक यहाँ तक क्लियर हो रहा है कि क्या है कि जो भी हमारी ये साइड होगी, बेस हो चाहे परपेंडिकुलर है, दोनों आपस में ये क्या है, पर, परपेंडिकुलर ही तो है, यानी 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। तो जो तीसरी साइड होगी वो क्या होनी चाहिए, इन दोनों से ग्रेटर होनी चाहिए, इन दोनों से ग्रेटर होनी चाहिए। अगर हमने ये प्रूफ कर दिया इसमें भी कि क्या है कि अगर हम कोई भी एक साइड ले लें, वो साइड क्या होगा, वो रेडियस से अगर ग्रेटर हुआ, साइड वो क्या हुआ, रेडियस से ग्रेटर हुआ, तो हम ये कह सकते हैं कि यस जो रेडियस है वो टेंजेंट पे क्या है, परपेंडिकुलर है। समझने की कोशिश कीजिए, जो हाइपोटेनियस है इन दोनों साइड से क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो हमें भी क्या करना है कि इसमें ऐसे साइड को लेना है जो साइड क्या होगी, वो साइड इस रेडियस से क्या होनी चाहिए, ग्रेटर होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, ग्रेटर। तो हम ये कह सकते हैं कि हाँ हमारा रेडियस जो होगा वो टेंजेंट पे क्या होगा, परपेंडिकुलर। क्लियर? तो वो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम एक लेट करेंगे, यहाँ पे मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखता रहता हूँ। हम लेट करेंगे, एक पॉइंट लेट करेंगे, let a point Q on X Y tangent. क्या कि जो हमारा एक्स वाई टेंजेंट है उस पर कोई भी एक पॉइंट क्या हम लेट करेंगे, क्यू। क्या करेंगे, क्यू लेट करेंगे। और जो ये क्यू होना चाहिए ना, ये जो है वो सर्कल से बाहर होना चाहिए, आउटसाइड, ना कि इनसाइड। क्यों? क्योंकि हमें क्या करना है, हमें उस साइड को रेडियस से ग्रेटर दिखाना है। तो मीन्स क्या है कि इस सरफेस से पार होना चाहिए, इस सरफेस से पार होना चाहिए। अगर मान लीजिए हम अंदर ले लेंगे, तो अगर हम ये लाइन खींचेंगे तो ये सीकेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सीकेंट। और सीकेंट क्या होता है कि जो सर्कल को क्या करता है, टू पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करता है। टेंजेंट एक पे करता है, सीकेंट टू पॉइंट्स पे करता है। तो अगर हम अंदर लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो सीकेंट हो जाएगा, परपेंड वो टेंजेंट नहीं होगा। लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं, टेंजेंट पढ़ रहे हैं ना इसमें, तो इसलिए क्या करेंगे, हम एक पॉइंट क्यू लेट करेंगे एक्स वाई टेंजेंट पे, जो क्या होगा वो इस सर्कल से क्या होगा, आउटसाइड होगा। क्या होगा, आउटसाइड। यहाँ पे हम लिख सकते हैं ऐसे शॉर्ट फॉर्म में, आउटसाइड द सर्कल. ठीक है, देखिए, और अब क्या करेंगे कि हम O और Q को ऐसे मैच कर देंगे, हमारा बन गया क्या, OQ। क्या बन गया, OQ। ठीक है, तब इसमें हम अगर ध्यान से देखें तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा OP है वो रेडियस है, ठीक है, और जो OQ है, OQ जो होगा ये ग्रेटर होगा OP से। ध्यान समझिए, जब मैं बात बता रहा था कि अगर हम O से अगर हम यहां तक देखें, अगर इस पॉइंट का हम नाम दे देते हैं R, तो हम ये देखिए तो ये रेडियस ही तो होगा इसके इक्वल। सेंटर से अगर सर्कल के सरफेस पे कहीं भी हम पॉइंट मिलाते हैं, लाइन मिलाते हैं, तो वो सर, क्या होता है, रेडियस होता है सर्कल का। तो हम देखें तो रेडियस होगा वो यहाँ तक ही होगा, यानी OP के इक्वल। हमें लिख सकते हैं कि क्या, कि OR equal to होगा OP, OR equal to होगा OP। तो क्या हो गया, यहाँ तक तो रेडियस है, लेकिन यहाँ पे तो ये फालतू है ना, इतना फालतू है। तो हम ये भी लिख सकते हैं ये कि OQ जो होगा वो ग्रेटर देन होगा OP के, OQ होगा वो ग्रेटर देन होगा OP के। ठीक है, ऐसे ही ऐसे हम क्या कर सकते हैं कि अगर हम किसी भी पॉइंट टेंजेंट के कहीं भी अगर हम कोई भी पॉइंट ले लें, इस टेंजेंट पे अगर कोई भी और पॉइंट ले लें, यहाँ यहाँ यहाँ, मतलब क्या है कि बस सर्कल से बाहर होना चाहिए, तो वो सारे के सारे ही क्या होंगे, इस रेडियस से ग्रेटर होंगे, इस रेडियस से क्या होंगे, ग्रेटर होंगे। तो यही मेथड आ गया, जो ग्रेटर हो रहा है, जो ये ग्रेटर हो रहा है वो क्या काम करेगा, हाइपोटेनियस का। तो मीन्स क्या है कि जो आपका ओपी है वो क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा टेंजेंट एक्स वाई पे। यही आपको बस समझना है, इसमें कुछ इसमें रामायण नहीं लिखनी है हमें, क्या करना है बस आपको समझना है कि कैसे ये ओपी जो है रेडियस है वो टेंजेंट एक्स वाई पे क्या है, परपेंडिकुलर है। तो क्या करना है, एक सर्कल ड्रॉ किया हमने, सेंटर लिया, रेडियस लिया, एक टेंजेंट ड्रॉ किया एक्स वाई जो किस पे इंटरसेक्ट कर रहा है सर्कल को, पी पे, ठीक है, हमने इसे मैच कर दिया, ओपी हमारा रेडियस हो गया। फिर क्या करेंगे हम एक्स वाई टेंजेंट पे एक ऐसा पॉइंट क्यों लेट करते हैं जो क्या होगा, इस सर्कल से बाहर होगा। हम ओ और क्यू को मैच कर देंगे, साइड हो गया ओ क्यू। फिर हमें देखते हैं कि जो ओ क्यू है वो ग्रेटर देन है O P means O R, दोनों ही रेडियस हैं। तो अगर हम कहीं और भी पॉइंट ले तो उससे भी क्या होगा, रेडियस लेस होगा, मीन्स क्या कि वो वाली साइड क्या होगी, ग्रेटर होगी, जो भी हम साइड लेट करेंगे, ठीक है। तो ये लेस हो गया, दोनों साइड क्या हो गई, लेस हो गई, तो क्या हो गया आपस में, परपेंडिकुलर। क्या होंगे आपस में, परपेंडिकुलर। मीन्स क्या है कि यहाँ पे जो ये एंगल बनेगा ये 90 डिग्री बनेगा और इधर भी बनेगा वो भी क्या बनेगा, 90 डिग्री बनेगा, क्योंकि हम यहाँ भी तो कोई पॉइंट लेट कर सकते हैं और इसे मैच कर दें तो ये भी तो ग्रेटर होगा, ठीक है यहाँ तक। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि हाँ क्या होगा, जो ओपी है वो परपेंडिकुलर है किस पे, एक्स वाई पे, किस पे, X Y at P, point P पर, ठीक है फ्रेंड्स यहाँ तक। अब इसी बेस पे हम एक क्वेश्चन करेंगे, चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। सो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है आपका। देखिए क्वेश्चन दे रखा है ए टेंजेंट पी क्यू, क्या है कि एक टेंजेंट है P Q at the point P of a circle. क्या है कि एक आपका टेंजेंट है पी क्यू, यहाँ तक हम ले सकते हैं कि पी क्यू तक आपका क्या है, एक टेंजेंट है जो क्या करता है, इस सर्कल के पॉइंट पी पर क्या करता है, इंटरसेक्ट करता है। Of radius 5 centimetre meets a line through the centre O. क्या है कि एक रेडियस है जिसकी लेंथ कितनी है, 5 सेंटीमीटर, और वो सेंटर ओ से क्या है, मीट्स, यानी क्या करता है, ज्वाइन होता है, ठीक है। फिर आगे क्या कहा, O at a point Q, और क्या है कि जो ओ है वो भी और किससे किससे मैच हो रहा है, एक तो पी से मैच कर दिया तो ये रेडियस बन गया। फिर क्या कि ओ है, अगर हम क्यू से मैच कर दें, ज्वाइन कर दें, तो क्या बन जा रहा है, ओ क्यू। क्या बन जा रहा है फ्रेंड्स, ओ क्यू, ठीक है। So that O Q equal to 12 centimetre, क्या कहा उसने कि जो ओ क्यू की वैल्यू है वो 12 सेंटीमीटर है।
Find the length of P Q, find the length of P Q, कि हमें क्या करना है कि जो पी क्यू है लेंथ, उसकी हमें डिस्टेंस यानी लेंथ फाइंड करनी है कि कितनी होगी। तो ध्यान से देखिए, 5 सेंटीमीटर दे दिया, 12 सेंटीमीटर दे दिया। तो अभी हमने थ्योरम प्रूफ किया, कोई भी हमारा एक रेडियस दिया हो और वो टेंजेंट से क्या हो, किसी भी पॉइंट पी क्यू आर हम कुछ भी ले सकते हैं, किसी भी एक पॉइंट पे हमारा ज्वाइन हो रहा हो तो क्या होता है, वो रेडियस इस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। मीन्स कि ये जो एंगल बनेगा, ये एंगल क्या होगा फ्रेंड्स, ये 90 डिग्री होगा। क्या होगा, 90 डिग्री। तो हम यही यहाँ पे यूज़ करेंगे, यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, इसका जो सॉल्यूशन होगा क्या होगा, देखिए सॉल्यूशन इसका ऐसे होगा, इन ट्रायंगल ओ पी क्यू, क्या triangle O P Q, in triangle O P Q हमें लिख सकते हैं by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. तो देखिए बाय पाइथागोरस थ्योरम क्या हमें पता है, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है, ये कहता है आपका कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये होता है आपका पाइथागोरस थ्योरम। तो इसमें हम यही चेक करेंगे कौन सा हाइपोटेनियस है, कौन सा परपेंडिकुलर है और कौन सा बेस है। तो ध्यान से देखिए, जो 90 डिग्री जिस पे बनता है, जो 90 डिग्री बनता है ये, तो ये एक बेस और एक क्या होता है परपेंडिकुलर, और जो ये हमारी जो सबसे ग्रेटर जो साइड होती है वो होती है आपकी हाइपोटेनियस। मीन्स क्या है कि जो हाइपोटेनियस है वो क्या है, ओ क्यू है। क्या फ्रेंड्स, ओ क्यू, तो ओ क्यू का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू परपेंडिकुलर में मान लेते हैं क्या ओ पी है स्क्वायर प्लस बेस क्या है पी क्यू है, तो पी क्यू का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ तक I hope आपको समझ में आ रहा होगा क्या किया हमने कि हमारा ये होती है थ्योरम हाइपो ओ पाइथागोरस थ्योरम की थ्योरम क्या होती है, ये होती है। फिर हमने ये देखा कि कौन सा हमारा हाइपोटेनियस होगा, कौन सा परपेंडिकुलर होगा, कौन सा बेस होगा। तो जिनके बीच में जो जिन दो साइड के बीच में हमारा 90 डिग्री बनता है तो उसमें से एक परपेंडिकुलर और एक बेस। तो परपेंडिकुलर और बेस हम किसी को भी ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हाइपोटेनियस को हम चेंज नहीं कर सकते। जो सबसे ग्रेटर साइड होती है, जो सबसे बड़ी साइड होती है, वही होती है क्या, हाइपोटेनियस। ठीक है, यहाँ तक तो वैल्यू रखेंगे। देखिए जो आपका ओ क्यू है वो क्या है, 12 है, तो 12 का स्क्वायर। ओ पी है तो क्या है, 5 है, तो 5 का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ तक। तो देखिए 12 का जो स्क्वायर होता है वो होता है 144, 5 का होता है 25 प्लस पी क्यू का स्क्वायर। हमें पी क्यू की वैल्यू चाहिए तो मतलब क्या 25 को हम इधर लेके आएंगे तो माइनस में हो जाएगा फ्रेंड्स। तो हमें लिख सकते हैं कि पी क्यू का स्क्वायर जो होगा 144 माइनस ट्वेंटी फाइव होगा, हम माइनस करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पी क्यू का स्क्वायर इक्वल टू 144 में से हमें 25 को माइनस करना है, तो देखिए 14 में से हम 5 माइनस करेंगे तो 9, 3 में से 2 माइनस करेंगे तो 1 एंड 1, तो ये आ गया आपका 119। हमें क्या चाहिए, हमें पी क्यू की वैल्यू चाहिए, तो स्क्वायर को हम यहाँ से हटाएंगे तो हमें पता है कि जब भी हम स्क्वायर को इक्वल में ट्रांसफर करते हैं तो वो अंडर रूट में आता है। किस में आता है, अंडर रूट में। तो ये हो जाएगा आपका P Q equal to under root one one nine centimetre. ठीक है, तो ये हो गया आपका फ्रेंड्स क्या आंसर। ठीक है, क्या, क्योंकि हम इसका हम परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकाल सकते तो ये इतना ही रहेगा। तो अंडर रूट वन वन नाइन यानी one hundred nineteen centimetre under root में क्या है, पी क्यू की लेंथ है। हम यही फाइंड करना था। सिंपल उसने क्या कहा था कि एक सेंटर ओ है, एक टेंजेंट पी क्यू है, इसके पॉइंट पी पर हमारा रेडियस मैच कर रहा है और ओ से हमने जो यहाँ पे क्यू को हमने मैच कर दिया, ओ क्यू, ओ क्यू की वैल्यू दे रखी थी, रेडियस की वैल्यू दे रखी है। इसका पूछा, हमने देखा पाइथागोरस थ्योरम से, तो हमने सॉल्व किया, तो ये आ गया आपका आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, बाकी हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे कोई भी इस वीडियो का प्रॉफिट ले सके। और फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि हमारी वीडियो अपलोड होते ही तुरंत आपको मिल सके। और फ्रेंड्स अगर आपको क्लास टेंथ से या क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स में किसी भी चैप्टर से कोई प्रॉब्लम है तो आप डिस्क्रिप्शन में मेरा whatsaap number देख सकते हैं, वहाँ पे आप मुझे पर्सनली मैसेज करके अपने प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।